Presenting Civil Guruji app available in Google Play Store. Download now.
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं Pankaj Meena, estimation and planning engineer, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके favourite YouTube channel civil Guruji the CivilEngineersTrainingInstitute पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि Excavation का वर्क जब भी आपकी साइट पर होगा तो उस excavation work के दौरान आपको कौन-कौन सी चीज़ों को याद रखना है, कौन-कौन सी चीज़ों को आपको चेक करना है, इन्हीं सारी चेकलिस्ट के बारे में हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। तो अंत तक के बने रहिए इस वीडियो में। तो जब हम बात करते हैं Excavation की, तो ये हमारे किसी भी कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट का पहला स्टेप होता है, जहां पर हम साइट को क्लीन करवाने के बाद Excavation करवाने का काम करते हैं। और ये Excavation वहीं होता है जहां पर भी हमारी फुटिंग्स वगैरह आ रही होती हैं। अब ये फुटिंग्स की प्लेसिंग बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, इसीलिए हमको हर एक चीज़ बहुत बारीकी से ध्यान में रखना है और सारी चीज़ों को माइंड में रखते हुए उस Excavation के वर्क को प्रिसाइजली अपनी साइट पर अच्छे से एग्जीक्यूट करवाना है। पेन और नोटबुक को निकाल लीजिए ताकि आप लोगों को जब भी आपके साइट पर काम चल रहा होगा Excavation का, तब आप Excavation के पहले और Excavation के दौरान कौन-कौन सी चीज़ों को चेक करना है उस सारी एक लिस्ट को प्रिपेयर कर लें और इस लिस्ट को ले जाकर के साइट पर पहुंचे और वहां जाके चेक करें। तो चलिए शुरू करते हैं हमारे वीडियो को। तो सबसे पहला पॉइंट जो यहाँ पर आ रहा है वो है name, date and number of drawing. जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है, नेम लिखा हुआ है ड्राइंग का, टाइटल लिखा हुआ है कि किसका जो है सैनिक स्कूल का ये जो है प्रोजेक्ट है। आपको ये चीज़ देखना है कि वो ड्राइंग आपके ही प्रोजेक्ट की है या नहीं है। जो रिवाइज होकर ड्राइंग अगर आना थी, कोई अगर ड्राइंग रिवाइज होकर आई है तो वहाँ पर वो ड्राइंग जो लेटेस्ट ड्राइंग आना चाहिए थी वो आई है कि नहीं आई है, किस नंबर की वो ड्राइंग है, वहाँ पर उस चीज़ को आपको चेक कर लेना है काम को शुरू होने से पहले। अब हम बात कर रहे हैं प्री एग्जीक्यूशन चेक्स के बारे में। प्री एग्जीक्यूशन चेक्स मतलब वो चीज़ें जो काम स्टार्ट अभी नहीं हुआ है, लेकिन काम के स्टार्ट होने के पहले कौन-कौन सी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, उन चीज़ों के बारे में बढ़ते हैं। तो चलिए देखते हैं हमारे पहले पॉइंट को। यहाँ पर सबसे पहला जो पॉइंट है वो है are the latest goods for construction drawings are available और नॉट। मतलब कि जिस भी ड्राइंग से आपको काम को एग्जीक्यूट करवाना है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं सेंटर लाइन लेआउट का एक ड्राइंग यहाँ पर दिया हुआ है, तो इस ड्राइंग के हिसाब से हमें पता चलेगा Excavation का डिटेल कि यहाँ पर कितने डेप्थ तक हमें Excavation करना है और उसके नीचे कंस्ट्रक्शन सोलिंग में क्या-क्या है, सैंड फिलिंग है, पीसीसी है, या क्या-क्या चीज़ें आ रही हैं, तो उन सारी चीज़ों को आपको उसी ड्राइंग से देखना है। ऐसा नहीं कि आप ग्राउंड बीम का लेआउट प्लान उठा के बैठ जा रहे हैं या स्लैब बीम का लेआउट प्लान उठा के बैठ जा रहे हैं। जिस ड्राइंग से आपको काम करना है वही ड्राइंग होना चाहिए। मतलब Excavation अगर कर रहे हो तो सेंटर लाइन लेआउट की ड्राइंग आपके पास होना चाहिए। सेकंड पॉइंट की ओर बढ़ते हैं, ये है सॉइल इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट। अब ये क्या है, ये safe bearing capacity of soil को बताता है। मतलब कि जब भी आपकी सॉइल जहां पर आप काम करने वाले हैं उसका टेस्टिंग होता है, प्रॉपर लैब से लोग आते हैं वहां पर उसका सैंपल लेकर के जाते हैं और फिर इस रिपोर्ट को तैयार किया जाता है जिसमें पता चलता है कि हमारा हार्ड स्ट्राटा कितना रहा, मतलब कि सेफ बियरिंग कैपेसिटी हमारे सॉइल की कहाँ मिल रही है, हमें किस लेवल पर मिल रही है। ये आपके साइट पर होना चाहिए कि आपको अगर वहाँ पर 2.2 मीटर का हाइट दिया हुआ है तो उसका क्लैरिफिकेशन आपके पास होना चाहिए कि मेरे पास भाई ये सॉइल इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट है, इसके आधार पर ये ड्राइंग में जो है 2.2 मीटर का डेप्थ मेरे को दिया हुआ है, इसीलिए यहाँ पर जितना भी excavation हो रहा है वो 2.2 मीटर का हो रहा है। तो आपको इस चीज़ को ध्यान में रखना है कि सॉइल इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट आपके साइट पर excavation के दौरान होना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट हमारा आ रहा है टीबीएम जितने भी वहां पर है, जैसे आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर, ये होता है टेम्परेरी बेंचमार्क। ये वो चीज़ होती है जिससे हम लेवल्स को ट्रांसफर करते हैं। आपको उस चीज़ को देखना है कि टीबीएम वहां पर बनाए गए हैं या नहीं बनाए गए। ऐसा तो नहीं कोई टेम्परेरी तीन चार पांच ब्रिक रखी है वहां पे और ब्रिक्स के ऊपर जो है ऐसी मोटार डाल के कर दिया गया है काम, और कोई भी गाड़ी जा रही है तो उसको तोड़ के जा रही है। इस टाइप की चीज़ें नहीं होना चाहिए। जो टीबीएम होगा वो ठोस होना चाहिए और वहाँ पर जितने भी आपके लेवल्स हैं उन लेवल्स को टीबीएम को वहाँ पर मार्क कर दिया जाना चाहिए आपके साइट पर आपके काम के शुरू होने के पहले। नेक्स्ट पॉइंट हमारा आ रहा है कि जो भी आपका excavation हो रहा है उस excavation का जो भी मटेरियल निकलने वाला है, अगर आपको आपके साइट पर ही स्टोर करना है तो आपको उसका लोकेशन पहले से पता होना चाहिए कि भाई कहाँ पे रखने वाले हैं, और अगर आपको आपके साइट पर ना रख के किसी दूसरी जगह पर ट्रांसफ़र करना है तो उस दूसरी जगह पर आप कैसे लेके जाएंगे, ट्रांसपोर्टेशन के लिए कौन कौन से व्हीकल लगने वाले हैं, क्या आपकी उनसे बात हो गई है, और वहाँ पर जहाँ पर आप उस चीज़ को डंप करने वाले हैं वहाँ पर वो व्यवस्थित रूप से पहुँच रहा है कि नहीं पहुँच रहा है। इन सारी चीज़ों के बारे में आपको ध्यान रखना है आपके काम के स्टार्ट होने के पहले। नेक्स्ट पॉइंट हमारा आ रहा है कि जहां पर भी हमारी साइट है वहां पर पहुंचने के लिए रास्ता अवेलेबल है कि नहीं है। ऐसा तो नहीं कि वहां पर जंगल है, वहां पर पहाड़ी है तो वहां पर हमारे गाड़ियां ही नहीं पहुंच पा रहे हैं, तो रूट्स वहां पर अवेलेबल होना चाहिए जहां पर भी आपके साइट को पहुंचना है। इस चीज़ का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि क्या वहां पर पेड़ अवेलेबल, मतलब कि ट्रीज अगर वहां पर अवेलेबल हैं तो आपको ये देखना है कि कितने ज़्यादा अमाउंट में ट्रीज अवेलेबल हैं। नहीं तो पता चल रहा है क्या होता है, कई बार साइट पे हम ट्रीज को कटवा देते हैं लेकिन वहां पर अच्छे से उनके रूट्स जो हैं वो फिर से डेवलप हो जाते हैं और हमारा काम हो जाता है पूरा। उसके बाद पता चला है घर के अंदर पेड़ उग के आ रहा है, कभी नीम का पेड़ आ गया, कभी पीपल का पेड़ आ गया, वहाँ पर वो पूरी फ्लोरिंग को तबाह कर देते। तो आपको इस चीज़ को ध्यान में रखना है कि अगर वहाँ पर पेड़ वगैरह अवेलेबल हैं तो आप अच्छे से उसके रूट्स को एक्सकवेट करवा लें, या फिर आप एंटी टर्माइट ट्रीटमेंट अगर करवा रहे हो तो जमीन को पूरा बंजर बना दें, मतलब कि वहाँ पर कोई भी न्यूट्रिशन पैदा नहीं होना चाहिए। अगर न्यूट्रिशन हुआ तो वहाँ पर वापस से क्या होगा, कीड़े मकोड़े आके लग जाएंगे और वहाँ पर क्या होगा, फिर आपको एंटी टर्माइट ट्रीटमेंट करवाना पड़ेगा। और एंटी टर्माइट ट्रीटमेंट के ऊपर मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेकर के आ चुका हूँ। अगर आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखी है तो आई बटन में वो वीडियो डला हुआ है, आप वहाँ पर जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आ रहा है हमारा कि जो भी मशीनरी आपके साइट पर excavation करवाने के लिए आप बुलवाने वाले हो, क्या वो मशीनरी वहाँ पर पहुँच भी नहीं पा रही है कि नहीं पहुँच पा रही है। नहीं तो कई बार क्या होता है, हम साइट पर मशीन को बुलवा लेते हैं। आप लोगों ने कई बार देखा होगा आपके मोहल्ले में ही जब बोरवेल का काम होता था, जब ट्यूबवेल लगता था, बोरवेल लगता था, तो कई बार ऐसी मशीन आती थी, ऐसी बोरिंग मशीन आती थी जो डायरेक्टली प्लॉट पर पहुंच जाती थी। और कई बार ऐसी मशीनरी आती थी जिस जो मेन रोड पर खड़ी रहती थी, लेकिन उसकी एक पाइपलाइन जाती थी और उस लाइन के थ्रू जो है अंदर जो है प्रेशर पहुंचाया जाता था और वहां पर बोरवेल हो पाता था। तो आप लोगों को दोनों केसेस में ये चीज़ ध्यान रखना है कि अगर मशीन साइट पर पहुंच पा रही है तो आपको कौन सी मशीन बुलवाना है। इससे मैंने आपको इस एग्जाम्पल से रिलेट करके बताया कि भाई excavation में आपको जिस भी साइज़ का मशीन वहाँ पर पहुँच सकता है उसी साइज़ का मशीन बुलवाना है। अगर वहाँ पर जेसीबी या आपका पावर शोवेल जो आपको इस इमेज में दिख रहा है, अगर वो वहां पर पहुंच पा रहा है तो ठीक है, नहीं तो आपको मैनुअल लेबर का व्यवस्था करना होगा कि भाई लेबर को बुलवा के आप वहां पर काम को कंटिन्यू करवा सकें। अब हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट की ओर। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं ये रैंप बना हुआ है, तो ये जो रैंप बना है ये कई बार क्या होता है, जब भी हम बेसमेंट वगैरह के लिए excavation करते हैं, फुटिंग्स के लिए हमारा excavation होता है, तो उस excavation के दौरान मशीनरी क्या करती है, पूरा excavation करती चलती है, लेकिन वो इस चीज़ का ध्यान भूल जाते हैं कई बार कि हमें जो है ऊपर भी जाना है वापस, मशीनरी को वहीं नहीं छोड़ना है। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि मशीनरी जब भी excavation करे तो उस रैंप वाले जगह को वो छोड़ दे, एक रैंप ऐसा बनाता चले ताकि जब भी वो बाहर निकले तो बाहर निकलते हुए उस रैंप को भी एक्सकवेट कर ले। और अगर क्या होगा कि अगर उसने पूरा ही एक्सकवेट कर लिया, पूरा एक्सकवेट कर लिया, मशीन तो अंदर फंस के रह जाएगी। अब उसको अंदर तो रहने नहीं देंगे हम, अब उसको बाहर निकालने के लिए आपको एक्स्ट्रा पैसा देना होगा या फिर आपको एक्स्ट्रा मेहनत करनी होगी। तो उन चीज़ों से बचने के लिए आपको इस चीज़ को ध्यान रखना है। कोई भी मशीनरी बेसमेंट के लिए अगर अंदर जाकर के excavation कर रही है तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि वहां पर रैंप जो है प्रॉपर बनाया जाए, उसका excavation, उसकी सॉइल को वहां से ना निकाला जाए। नेक्स्ट पॉइंट जो आ रहा है हमारा ये है सेंटर लाइन लेआउट। आप जैसे कि देख रहे हैं हम लोग सेंटर लाइन लेआउट करवाते भी हैं हमारे ऑफलाइन ट्रेनिंग में, और आप लोगों में से भी कई इंजीनियर्स होंगे, मेरे जो स्टूडेंट होंगे उन लोगों ने देखा होगा साइट पर जाकर के कैसे सेंटर लाइन लेआउट को परफॉर्म किया जाता है। तो ये जो है हमारे excavation पिट की प्लेसिंग है, जो आपको चूना डला हुआ दिख रहा है ना, ये excavation पिट की प्लेसिंग है। जेसीबी वाला आएगा उसको आके बोलेंगे भाई इन जगहों को तेरे को एक्सकवेट करना है, तो उसको इस चीज़ को बताना है कि जो भी ग्रिड लाइन्स हैं उन ग्रिड लाइंस की मार्किंग प्रॉपर होना चाहिए। ऐसा नहीं कि मार्किंग कहीं और जा रही थी, ड्राइंग में कहीं और दिया था और आपने कहीं और करवा लिया। आपको उस ड्राइंग से उस डेटा को अच्छे से चेक करना है कि वहां पर पूरा काम ड्राइंग के हिसाब से हुआ है या नहीं हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि सेफ्टी मेजर्स का ध्यान रखा जा रहा है कि नहीं जा रहा। आसपास जो भी साइट पर काम चल रहा है, ऐसा तो नहीं वहां पर हमारे लेवल, हमारे साइट पर जो है हमारे जो लेबर थे वो काम करने जा रहे हैं और आसपास की साइट पर भी कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, वहां पर ग्रीन नेट नहीं बंधा हुआ था, तो वहां पर कोई भी हैमर या कोई भी हैवी इक्विपमेंट वहां से गिर रहा है, आपके लेबर के सिर पर अगर वो गिर गया उसका सिर खुल जाएगा, मौके पर मौत हो जाएगी और उसका जिम्मेदार साइट पर इंजीनियर इंचार्ज होगा जो भी वहां पर साइट पर काम करवा रहा होगा। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है कि आसपास जितना भी कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है वहां पर सेफ्टी का ध्यान रखा जा रहा है या नहीं रखा जा रहा है। अब ये तो हमारा एकदम इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि साइट पर आपके जब भी कोई काम चल रहा होगा आपको इस चीज़ को इंश्योर करना है कि वहां पर फर्स्ट एड किट अवेलेबल होना चाहिए, क्योंकि साइट क्या है कि बहुत सारा काम चल रहा होता है एक साथ। अब वहाँ पर बहुत सारे लेबर काम कर रहे हैं, अब वो लोग कुछ ना कुछ काम में क्या होता है उनको चोट लग जाती है, तो वो चोट जो लग रही है उसकी प्राइमरी रिकवरी के लिए आपके पास फर्स्ट एड किट होना ही चाहिए, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है जब भी excavation का काम चालू होने वाला हो उसके पहले आपके साइट पर फर्स्ट एड किट पहुंच जाए। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा डीवाटरिंग के लिए कि अगर आपका जो वाटर लेवल है वो बहुत ऊपर है, आप जब भी excavation कर रहे हैं तो उस excavation पिट में पानी आ जा रहा है, तो आपके पास वहाँ पर सारी व्यवस्थाएं की गई हैं नहीं की गई डी वाटरिंग के लिए, मतलब कि वहाँ पर पंप आप मंगा लिया कि नहीं मंगा लिया, या फिर क्लोज टिम्बरिंग की आवश्यकता पड़ रही है तो वहाँ पर वो की गई है नहीं की गई, उन सारी चीज़ों को आपको ध्यान रखना है कि जो प्रॉपर अरेंजमेंट होना चाहिए इन केस अगर हमारे फुटिंग के अंदर excavation पिट के अंदर पानी आ जाता है तो डी वाटरिंग की व्यवस्थाएं वहाँ पर हों, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट पॉइंट भी हमारा वही है कि भाई डीवाटरिंग अगर हो रही है तो आपको पंप का व्यवस्था करना होगा। अब आपको ये देखना है कि कौन सा पंप बुलवाना है, डीजल से चलने वाला बुलवाना है या आपको इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाला बुलवाना है, कॉल से पंप की वहाँ पर व्यवस्था हो सकती है या साइट के आसपास हमें कहाँ से रेंट से मिल सकता है सस्ती कीमत में, कम कीमत में, तो उस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, उस चीज़ को दिमाग में रखना है कि भाई अगर पानी आ जाता है तो उसको निकालने के लिए पंप का व्यवस्था आपको वहाँ पर करना होगा। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि जो डेप्थ है कंस्ट्रक्शन सोलिंग की, अब ये कंस्ट्रक्शन सोलिंग क्या होती है, आप लोगों ने कई बार देखा होगा जब भी आपको ड्राइंग मिलती है, excavation की ड्राइंग मिलती है, तो उसमें आप लोगों ने देखा होगा कई बार सैंड फिलिंग की जाती है, कई बार पीसीसी किया जाता है, कई बार स्टोन की, जैसे कि आपको देख रहा है यहाँ पर बेस बना दिया जाता है। तो ये जो बेस होता है ये आपका जैसे दो मीटर का अगर excavation पिट है तो ये बोल रहे हैं कि उसी में इंक्लूडेड है या उससे अलग ज़्यादा एक्स्ट्रा करना पड़ेगा अपन को। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि भाई अगर दो मीटर का excavation पिट है और आपको वहाँ पर सैंड फिलिंग करना है और पीसीसी करना है सपोज हंड्रेड हंड्रेड एम एम का, तो टू हंड्रेड एम एम आपको एक्स्ट्रा excavation करवाना पड़ेगा। तो आपको इस चीज़ को ध्यान में रखना है कि भाई कंस्ट्रक्शन सोलिंग जो भी रहेगी आपके excavation पिट में वो उसमें इंक्लूडेड है या नहीं है, पहली चीज़। अगर नहीं है तो आपको उसमें ऐड करवा के आगे का काम excavation बड़ा करके करवाना होगा। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, जब भी कोई काम चलता है तो जो भी ओनर है या जो भी हमारे क्लाइंट हैं उनको साइट पर बुलवा लेना चाहिए और वो साइट पर आकर एक बार देख लें कि काम किस तरीके से हो रहा है। अब होता क्या है, कई बार excavation हो रहा है, ये बैकहो चल रहा है, जेसीबी चल रहा है, जेसीबी ने उठा के मटेरियल को इस तरफ डालता जा रहा है, डालता जा रहा है, डालता जा रहा है। अब क्लाइंट आए, उनकी परमिशन के बिना ये काम हो रहा था। अब उन्होंने बोला कि भाई इस मिट्टी को मेरे को यहाँ नहीं डलवाना, मेरे को वो वाला पार्क बन रहा है उस वाले पार्क में डलवाना है। अब उस पार्क में डलवाने के लिए क्या होगा, अगर आपको पहले से व्यवस्थाएं नहीं की गई हैं, अब आपको उस मटेरियल को उठवा के इस साइड लगभग रखना होगा, फिर आपको वहाँ पर ट्रांसपोर्ट करवाना होगा। अगर वहाँ पर पहले ही पता चल जाता है कि इस मिट्टी को या जो इस सॉइल को जो निकल रही है यहाँ पे उसको हमें किसी पार्क में डलवाना है, तो हम तुरंत ट्रैक्टर ट्रॉली का व्यवस्था करते, ट्रॉली में डायरेक्ट जेसीबी को रखवाते, दो तीन ट्रैक्टर ट्रॉली बुलवा लेते और उनसे डायरेक्टली क्या होता, हमारा टाइम भी बचता और हमारा पैसा भी बचता। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि क्लाइंट को बुलवा लें साइट पे एक बार, या ओनर जो भी हैं आपके जिनके लिए आप काम कर रहे हैं वहाँ पर वो आ जाएं, एक बार देख लें कि सारी चीज़ें ढंग से चल रही हैं नहीं चल रही, उनकी इच्छाओं के अनुसार चल रही है नहीं चल रही, इस चीज़ का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, जितने भी रिक्वायर्ड टूल्स हैं वो वहाँ पर अवेलेबल हैं या नहीं है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। वहाँ पर जितनी मशीनरी है, जितने भी आपके पंप्स वगैरह हैं, जितने भी इक्विपमेंट्स वहाँ पर लगने वाले हैं उन सारे इक्विपमेंट्स का आपको ध्यान रखना है कि काम के शुरू होने के पहले वहाँ पर वो अवेलेबल हो जाएं। ये तो बात हुई हमारे उन चेक्स की जो काम शुरू होने के पहले हमें ध्यान रखना है। अब हम बात कर रहे हैं उन चीज़ों की जो काम चल रहा होगा तब हमें कौन कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा ब्लॉक लेवल रजिस्टर के ऊपर। अब ये क्या है, हर एक साइट का जैसे काम चल रहा है, जैसे चार बिल्डिंग बनना है, एक ब्लॉक है, बी ब्लॉक है, सी ब्लॉक है, डी ब्लॉक है, हर एक ब्लॉक का अलग अलग लेवल का एक रजिस्टर होता है। उस रजिस्टर में सारे लेवल्स मेंशन किए गए होते हैं कि यहाँ पर आपको जो लेवल लेना है वो 2.2 मीटर का या सपोज 2 मीटर का डेप्थ आपको अचीव करना है। तो आपको इस चीज़ को ध्यान रखना है कि जो रजिस्टर वहाँ पर अवेलेबल था उसके डेटा के अकॉर्डिंग आपको Excavation करवाना है उस पिट का, ताकि किसी भी तरह की मिस्टेक वहाँ पर ना होने पाए। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, जितना भी लेआउट या अलाइनमेंट का काम चल रहा है, जो आपने लेआउट किया सेंटर लाइन लेआउट, वो एज पर ड्राइंग है या नहीं है, और अगर ड्राइंग के अकॉर्डिंग भी किया गया तो क्या वहाँ पर किसी भी तरह का कोई दिक्कत तो नहीं है। ये चीज़ आपको चेक करनी है कि अलग अलग फुटिंग के साइज होते हैं। जैसे आपको इस ड्राइंग में दिख रहा है एफ वन और एफ टू दो तरह की साइज है। एफ वन जो है बड़ा साइज है, एफ टू जो है फुटिंग का छोटा साइज है। तो आपको ये चीज़ देखना है, सारी की सारी फुटिंग कहीं उनने एफ वन के नाम पर तो मार्क नहीं कर दी, या सारी की सारी फुटिंग F2 के नाम पे तो मार्क नहीं कर दी, या कहीं किसी फुटिंग को इंटरचेंज तो नहीं कर दिया। ये सारी चीज़ों को आपको देखना है कि जो लेआउट हुआ है वो अकॉर्डिंग टू ड्राइंग हुआ है या नहीं हुआ, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि जितना भी डेप्थ ऑफ कट था, मतलब कि अगर मेरे को 2.5 मीटर तक का Excavation करना था तो वो 2.5 मीटर की हाइट को अचीव किया गया है नहीं किया गया, जो डेप्थ उसकी होना चाहिए थी 2.5 मीटर वो हुई है कि नहीं हुई, इस चीज़ का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। हर एक Excavation पिट के ऊपर किसी भी तरह की कोई भी पिट वहां पर खाली नहीं रहना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा सीपीडब्ल्यूडी के रूल्स के अकॉर्डिंग कि अगर आपका दो मीटर से ज़्यादा का आप Excavation करते हो तो वहां पर स्टेप्स प्रोवाइड करना चाहिए। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि भाई अगर दो मीटर से ज़्यादा का Excavation हो रहा है तो वहां पर स्टेप्स आपने प्रोवाइड किए हैं नहीं किए, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि वहां पर अगर लूज सॉइल है तो शोरिंग और स्ट्रटिंग की गई है नहीं की गई। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर ये जो अरेंजमेंट है इसको हम बोलते हैं क्लोज टिम्बरिंग। ये क्लोज टिम्बरिंग तब की जाती है जब आप Excavation कर रहे हो और वहां पर आप Excavation कर ही नहीं पा रहे हो, वो सॉइल जो है उसी पिट में आकर के गिर जा रही है। उस केस में क्या होता है, इस अरेंजमेंट को लगाया जाता है जिसको हम बोलते हैं क्लोज टिम्बरिंग। तो इस क्लोज टिम्बरिंग की व्यवस्था को वहां पर अगर लूज सॉइल है तो लगाना चाहिए, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, जितनी भी पिट्स का Excavation हो चुका है उन Excavation पिट के एक मीटर दूर के एरिए में वहां पर बैरिकेडिंग हो जाना चाहिए। ऐसा नहीं कि वहां पर Excavation हो गया और भाई ओपन रखा था, रात को कोई भी लेबर आ रहा है, लेबर तो साइड पर ड्रिंक करते ही है, अब वहां पर वो ड्रिंक करके चले आ रहे हैं, पता चल रहा है वो Excavation पिट में गिर गए, वहां पर पानी भरा हुआ था, लंग्स में पानी जाने के कारण वहां पर उनकी मौके पर मौत हो गई। तो इस टाइप की कोई भी इंसिडेंट ना हो, कोई भी एक्सीडेंट ना हो, इसलिए आपको बैरिकेडिंग प्रॉपर करवा देना है जितनी भी जगह पर Excavation हो चुका है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा हाइट इंडिकेटर के रिकॉर्डिंग। आप लोगों ने देखा होगा जब भी जो बैक होए होती है, जो जेसीबी होती है, जब भी वो खुदाई का काम करती है तो वहाँ पर हर बार तो इंजीनियर नहीं बैठा होगा जेसीबी वाले के पास, तो वहाँ पर क्या करते हैं उसको हम बताने के लिए कि भाई तुम्हें कितना excavation करना है, उसका ये जो आपको बूम दिख रहा है, ये जो बूम दिख रहा है आपको, इस बूम के ऊपर निशान लगा दिया जाता है। जब भी वो नीचे बॉटम में लेके जाएगा उसके होए को, मतलब जो उसका फावड़ा है, आगे वाला पार्ट जो है, जो उसका बकेट है, उस बकेट को जब भी वो नीचे लेके जाएगा तो उसका बेस रखाएगा कहीं ना कहीं। तो ये अगर उसका कोई बूम है तो इस बूम पे मैं मार्क कर दूंगा कि भाई दो मीटर मेरा यहाँ पे आ रहा है, तो उस दो मीटर के अकॉर्डिंग क्या होगा, उसको जो ऑपरेटर है उसको पता चल जाएगा कि उसको कितने excavation वहाँ पर कितनी डेप्थ तक करना है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि हाइट इंडिकेटर आपकी जो मशीनरी है उसके ऊपर लगा दिया जाए, ताकि आप अगर वहाँ पर नहीं भी अवेलेबल हैं तो वो उस डेप्थ तक पहुँच जाए, वो बहुत ज़्यादा भी गड्ढे को ना खोद पाए और बहुत कम भी ना खोदे। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कि जितने भी आपने मार्किंग पिलर्स बनाए हुए थे, या जो आपने लेआउट के बाद में बुर्जीस बनाई हुई थी, या जो जितने भी टीबीएम्स बनाए हुए थे, क्या वो टीबीएम्स ऐसे तो नहीं थे कि पता चल रहा है वहाँ पर रास्ते में लगा दिए गए हैं, मशीनरी आ रही है, मशीनरी आके उसको तोड़ के चली जा रही है, या वो जहाँ पर लगाए गए हैं वहाँ पर जो है वर्किंग अच्छे से एफिशिएंट नहीं हो पा रही है, तो वहाँ पर लेबर काम कर रही है तो उसको डिस्टर्ब कर रही है। किसी भी तरह से जो भी आपने मार्किंग की हुई है वो डिस्टर्ब नहीं होनी चाहिए, आपको ऐसी जगह पर उनको प्लेस करना है, और अगर साइट पर जगह नहीं है तो आपको उनको अच्छे से प्रोटेक्शन देना है ताकि किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत ना हो, कोई भी डिस्टर्बेंस क्रिएट वहाँ पर ना हो। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट की ओर। ये है कि भाई जब भी आपके साइट पर excavation हुआ और वहाँ पर हार्ड स्टार्ट आ गया, अब उस हार्ड स्टार्टा को निकालने के लिए दो रास्ते हैं, या तो आप लेबर को लगाओ तो ज़्यादा मेहनत होगी, या फिर मशीनरी को लगाओ तो थोड़ा सा पैसा ज़्यादा लगेगा, या फिर आप कर दो वहाँ पर ब्लास्टिंग। तो वहाँ पर पहली चीज़, पहले तो दो केसों में तो क्या होगा, अगर वहाँ पर ब्लास्टिंग प्रोहिबिटेड है, मतलब कि ब्लास्टिंग करना अलाउ नहीं है, तो, तो आपको वो वाले दो केस अपनाना पड़ेंगे। लेकिन अगर ब्लास्टिंग आप कर रहे हो तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो लाइसेंस कॉन्ट्रैक्टर होगा, जो इस चीज़ का काम लेता होगा, उसी से आप काम करवाएं। किसी भी ऐरे गहरे नत्थू खहरे आदमी से भाई उसका काम नहीं करवाना है, नहीं तो पता चल रहा है उसने ज़्यादा बड़ा डायनामाइट लगा दिया वहाँ पर और इतने बड़े डायनामाइट की आवश्यकता वहाँ पर नहीं थी और ब्लास्ट जो है ज़्यादा बड़ा हो गया, तो आसपास की साइट भी अफेक्टेड हो जाती है कई बार। इस चीज़ का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। तो दोस्तों ये थी हमारी वीडियो जिसमें हमने बात की कंप्लीटली excavation work के रिगार्डिंग कि excavation शुरू होने के पहले आपको कौन-कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना है और जब आपके साइट पर excavation का काम चलेगा तब आपको कौन-कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना है। मुझे लगता है आपने बहुत अच्छे से नोट्स बना लिए होंगे और मुझे ये भी उम्मीद है कि जब भी आप साइट पर जाएंगे तो अच्छे से excavation work को प्रॉपरली एग्जीक्यूट करवा पाएंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो सामने जो लाइक का बटन दिख रहा है उसको प्रेस कर दीजिए और Subscribe का जो रेड कलर का बटन है उसको भी हिट कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच पाएं। और दोस्तों यार अगर करना है कुछ खास तो चलो हमारे साथ सिविल की बात गुरुजी के साथ। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।